हेलो फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में हमने इसके वायरिंग के बारे में थोड़ा जाना था, जो वॉश टाइमर और आपका एनओ स्विच है, बज़र है और ड्राई टाइमर है, इसके आपस में जो वायरिंग की जाती है। तो फ्रेंड्स, अब ये थोड़ा सा जंजाल बन चुका है वायर्स का, मैं वैसे ही बताता हूँ आपको। आ, ये वॉश टाइमर से हमारी टोटल पाँच वायर्स आ रही थी। रेड वाली वायर फेज़, ब्लैक वाली वायर न्यूट्रल, ठीक है फ्रेंड्स, और जो ब्लू वायर थी ये आपकी सीधा बजर में जा रही है। फिर रही जो आपकी दो तारें, ये आपकी नीचे वॉश मोटर में नीचे जाएँगी, जो कि हम अगला वीडियो बनाएँगे उसमें मैं आपको बताऊंगा। और इसके बाद आपका जो है ये मेन है, मेन वायर्स आपकी ये फेज़ है, फेज़ आपका एक वॉश टाइमर में चला गया और दूसरा आपका एनओ स्विच की तरफ चला गया। और ये हमने लूप दे रखा हुआ है एनओ स्विच से वॉश टाइमर की तरफ को। फिर हमारी न्यूट्रल वायर है, न्यूट्रल वायर हमारी एक बजर की तरफ चले गई, ठीक है फ्रेंड्स, और वहाँ से निकलते हुए एक वायर हमारी वॉश टाइमर की तरफ चलेगी। यहाँ से हमने लूप दे दिया बजर से, और एक वायर हमारी जो न्यूट्रल है वो डायरेक्ट नीचे की तरफ चलेगी मोटर की तरफ को। फिर आपका रहता है एनओ स्विच। एनओ स्विच से जो ये ब्लू वायर जा रही है, ये ब्लू वायर आपकी आ, अपना ड्रायर जो टाइमर है उसकी तरफ को आ रही है। इसमें भी दो टर्मिनल्स हैं, ये ब्लू और वाइट। तो जो ब्लू वायर है आपकी एनओ स्विच से निकल के टाइमर के अंदर चल गई, ड्रायर वाले टाइमर के अंदर, और वहां से बाहर निकली जो ये वाइट वायर, ये भी आपकी नीचे जा रही है। तो टोटल जो हमारी वायर्स होगी है नीचे की तरफ को, वो हो गई three plus one. Three plus one मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जो ये एक इसमें से अर्थ वायर है और ब्लैक वाली आपकी इसमें थ्री प्लस वन नहीं, सॉरी फोर प्लस वन, ये भी नीचे की तरफ जाएगी। इसमें ये ग्रीन वायर अर्थ वायर है, ब्लैक वाली न्यूट्रल है, येलो और ब्लू जो वायर है ये आपकी वॉश मोटर में जाएगी। और जो ये दो वायर इसलिए जा रही है क्योंकि हमें उसे रिवर्स और फॉरवर्ड डायरेक्शन में उस वॉश मोटर को घुमाना है। और एक वायर आपकी ड्रायर मोटर की तरफ को जाएगी क्योंकि उसे हमें रिवर्स या फॉरवर्ड, अब उससे हमें एक ही डायरेक्शन में घुमाना होता है, तो खाली एक ही तार जो है आपकी ड्रायर टाइमर से होकर नीचे जाएगी। तो फ्रेंड्स, इसमें टोटल आपकी फोर प्लस वन वायर जो है नीचे जाएंगी। तो I hope कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। इसे और ज़्यादा समझने के लिए आप पिछला वीडियो भी, मेरा वीडियो नंबर सिक्स या पार्ट सिक्स वीडियो आप चेक कर सकते हो। और बाकी ये डायग्राम मैंने बनाया था, इसे आप बनाकर इसे, इससे भी आप समझ सकते हैं। ये वाला पार्ट हमने अभी जो लेफ़्ट साइड वाला पार्ट है, ये मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया है। और जो ये वाला पार्ट है, ये मेरा वॉश मोटर और ड्रायर मोटर का पार्ट है, जिसे मैं अब आपको वीडियो नंबर ये सेवन पार्ट सेवन समझ लीजिए इस वीडियो को, washing machine repair part seven और washing machine repair part eight में मैं आपको इसके बारे में नीचे वायरिंग के बारे में बताऊंगा, जो नीचे की तरफ मोटर की तरफ को जो वायरिंग कनेक्शंस होंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो thank you. आप इस वीडियो को देखिए और अपने घर पे बैठे हुए washing machine repair कर कीजिए। Thanks.